हेलो गाइज आज हम बनाएंगे आटा बेसन का लड़ू इसके लिए कुछ हमें चार इंग्रिडियंट जाई है जो आटा बेसन गड़ और बदाम जाई है तो हम पैन ले लेंगे उसमें एक छोटे से कप में बदाम ले लेंगे इसको अच्छे धीमी आँच में रोष्ट करे आपकाई हो चुका है इसको मॉन निकाल लेंगे एक कडी लेंगे उसमें हम गी लेंगे एक घ्रियलिया है मैंने और यह अपने जो कर्ची देखे उसी के हिसाब सीमीन जो लिए आटा यह अजिन डनल लेंगे हम अभी घीमें और इसके साथ उसी किमाप का एक कप लिए मैंने बेसन बेसन भी डालनेंगे इसी के साथ आटे के साथ मिला के अब इसको अच्छे से धीमी आच में हम मिलाते रहेंगे जब तक इसका कच्छा पन चलाना जाए धीमी आच में इसको मिलाते रहेंगे इसको कम से कम 20 मिनिट आप इसको अच्छी तरह से चलात रहें बिल्कुन रोकेना जलाना देजीए इसका तीक्सचर अपने आप। इंज होता रहेगा। सकते हैं दी दूबिeten बनते लगा अभी हम यह स्टेज में आगे हैं यह पाउडर रिफॉर्म में दिख्ना पर इसका कच्छापन गया नहीं है अप देक्वक दीरी दीरे इसको अच्छे से समाश करते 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 दबाके आप अच्छे से रोष्ट करते रहें ये धीरे धीरे अपना तेल भी छोड़ने लगेगा हम देख जाएगी अब ये तैयार हो जुका है कब तक इसको मैं अभी निकाल लूगी करते करते सकते ही अबज़ाएगे अब इसको ये रेडी हो चुका है मैंने अभी नेछी लाइन में आप दिखा रहे हैं कैसा देखे रहा है और इसको मैं अलग से प्लेट में निकाल लूगी तो मुझे लगा कि थोड़ा सा इसमें गुट्लिया जैसे दीख रही है फिर गुट्लिया नहीं है वो पूरी पग गई है वो ऐसी दिखेगी आपको जब इसके साथ अब गुड मिलाओगे यह पूरी तरह से मिल जागी बदा हम दिख लिए वो चुक है इसको हम क्या करना क्य और और चिलक लिकालेगे वो हाथ को ऐसे मसल लीजी हाथ फुन हो खुले तो सारे की लिकर जाएंगे मैं अपने मिठास के अनुसार आप अपनी अनुसार ले लिजी वा उनको थोड़ा सा हाथ में खुल करकर बदाम के साथ ही इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी और सुखा ग्राइड ही कुछ नहीं गी नहीं डालना पानि और देख लिजे बदाम दाले मैं अपने किसने संद्र देख रहे हैं और गोड भी मैंने सिंधम डाल व civ ग्राइड कर लिया है आध Dru a6 कि देख लिजिए बदाम को पहले मैंने करेंड कर लिलता फिर सक personally मिल गई भी एं दोनुं की तगो अब इसको देखो ये पुरा थंडा हो गया है इसमना तपील कर घ्रम पन है तुम इसी के साथ हम जोंगे उस्से पहले प् Euh升 छथ हासिस इसको हाथों सहित का सर Bach मिक्षर के साथ मिला लोंगे अपने बेसन और आटे को अच्छी तरह से मिला लीजिए अब इसके हम दीरे-दीरे छोटी-छोटी लेड्डू बनाएंगे हातों से और इसमें घी का पन भी हलका है कि मैंने थुड़ा बिसिकली जाता हैं तो देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा लेके अच्छे से एक-एक करके अब बनाईएगा देख लीजिए मैं जल्दी-जल्दी फटा-फट से बना लेती हैं उसके अधाब को दिखाती हूं सारे के सारे चोटी-चोटी बनाईए बड़े-बड़े बनाईए और बहुत टेस्टी लगता है बहुत हैल्दी रहता है आप किसी को भी खिलाईए बच्चों को खिलाईए बहुत मज़े के बनते हैं देख लिए मेरा लड़ो बनके तयार हो चुका है कितना सुन्दर है कितना टेस्ट मुझे तो बड़ा मज़ा आया खाके आप भी बनाईए आपको पसंद आया मेरा चैनल को लाइक, शेर, सस्क्राइब करना मत भूलिये, प्लेज